तो भाईयो आज हमारे सामने विडिये टोयेटा इनोवा हाइक्रोस हाइब्रेड टोफ मोडल जडेक्स हाइब्रेड है तो आज की वीडियों पूरा डिटेल रिव्यू करेंगे इसका क्या कुछ जो आपको इसके अंदर फीचर देखने ले विलते हैं क्या कुछ इंद पाव है की काफी प्रीमियम है यहां से जो है लोक अनलोक और यहां से जो है बूट ओपन हो जाएगा पावर टेल गेट दिया गया है कि यहां पर भी जो है बटन दिया गया है कि यहां तो यहां साइड से लुक है पूरा लीडी सेट अप दिया गया है यहां पर पूरा अलीडी सेट अप दिया गया है यहां पर पूरा अलीडी सेट अप दिया गया है यहां पर इंडिगेटर दिया गया है फ्रंट पार्किंग सेंसर दिया गया है यहां पर ग्रील दिया गया है तोयटा का लोगू दिया गया है और यहां पर कैमरा दिया गया के अंदर जो है अच्छा खाला डिजाइन दिया गए है वाइपर की क्योल्टी ठीक ठाक है उपर आपको कैमरा भी मिच जाता है यहां पर हाइप्रोस जो है सोरी हाइब्रीड की बैजिंग ही निचे जहाओ को कैमरा भी दिए यह टाइन इंडिकेटर के साथ भू आछ ऐसे दो ट्रीम दिया गए और तो एसा कुछ दो ट्रीम दिया गए यहां पर दो फुली लेधर यहां पर जाओ मेमोरी शीट एर्जेस्ट्मेंट दीगी आपर जो क्रॉमडोर एंडल दिया गएया पार विंडो कंट्रोल दिये गई है है यहां से मीरर अर्जेस्ट करेंगे है यहां पर इलिवर का यूज किया गया स्पीकर दिया गया है बोटल ओल्ड़ दिया गया है यहां पर इलेक्ट्रिक लिए सिट अच्यक्रमेंट दी गई है ऊटोमेटिक है अब चलते इसके करने अंदर में यहां से भी आप जो बूत ओपन कर सकते हैं यहां से जो अडल है अब करेंगे को कि मिंजन स्टाइट स्टो बटन यहां पर दिया गाए तो ऐसा कुछ जो steering wheel दिया गया फुली लैदर रेफ्ट steering wheel दिया गया और इसके अंदर जो add-as आता है यहां पर जो land keep assist बगिरा दिया गया है और यहां पर जो adaptive cruise control बगिरा दिया गया है यहां पर voice command बगिरा के लिए दिए volume of down करने के लिए phone operate करने के लिए यहां पर पेडल शिफ्टर दिया गया है आप जो इसे manual भी चला सकते हैं यहां पर पूस्टार स्टो बटन दिया गया है और यहां पर फ्यूल दिखाएगा और इस नीचे टैंपरेचर और यहां पर जो आर्पेम दिया गया है यहां प और कैमरे की clarity चेक करो भाई कितनी ज्यादा गटी है पता ही नहीं सब्सक्राइब कुछ देखना कितना धुंदला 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 है और यह अभी जो है टाटा हैरियर और टाटा सफारी है उनकी कैमरा के लिए टीना इतनी अच्छी है और यह उस प्राइज प्रेटिया कैमरा दे रही है वाई मज़ा निया है देखकर आपर फोन बगेरा अंडूड़ डूट अपल का पर इसके अंदर आज जाता है यहां पर जो है ऑटमेटिक गेर बोक्स दिया गया है यहां पर जो इसके मोड होगे ड्राइव मोड इवी मोड जो अट्रेक्शन क यहां पर जो है वैल बोट का तारजिंग सोकेट गलब बोक्स यहां पर टू को कोल्डर यहां पर वेंटिलेटिड शीट आज आती है इसके अंदर यहां पर वेंटिलेटिड शीट के कंट्रोल दिये गया है अब चलते है पीछे वो मैमोरी शीट फंक्शन हा बाई पीछे आगे हो जाती है यहां से आप अब जेस्ट करें हैं अब नीचे डेड पैडल भी दिया गया है अगर स्टेरिंग के अर्जेस्टमेंट की बात करें विद्ट टेलिसकोपिक दोनों आ जाते हैं उपर विट्र दिया गया है जैब यल का म्यूजिक शिस्टम दिया गया है कि अ यहां पर speaker दिया गया है और यह captain seat है यहां पर type C port दिये गया है दो दो यहां पर 2 को फोल्डर दिया गया है यहां पर माँ आपको दिखाना गुलिए यहां पर पूरा पैनलों में पर यहां पर दिया गया है यहां पर भी mirror यहां ऑटमेटिक IR भी मिल जाता है आगे से dashboard चेक करो ऐसा को जद दिया गया है ग्लेयर नोब आपको जो ओपर की साइड दिया गया है यहां पर टाइपशी पोर्ट यूएश्पी पोर्ट दिया गया है सिल्वर का यूज किया गया आप देख सकते हैं पीछे और यहां पर जो है कंट्रोल भी दिये गया है कंफट तो पूरा प्रोवाइड करती है भाई पीछे का लुक दिया गया है यहां पर पूरा लीडी सेट अप दिया गया है यहां पर वाइपर डिफोगर बैक लाइट स्पोईलर उपर शाफ फैन एंटिना और पीछे आपको जो रियर कैमरा दिया गया है जडेक्स हाइब्रीड की यहां पर बैजिंग है रिवर्स पार्किंग सेंसर और टेलगेट मिल जाता है दो-दो आइड्रोलिक जैक दिये गये हैं यहां पर काफी अच्छी जो फिनिशिंग दी गयी है यहां पर टूल किट और काफी लंबी गाड़ी है फैड्रो में आपको जो है ऐसी दीगी है यहां पर लाइटिंग दीगी है और सारे क्सारे आपको जो है अध्रेस थैकेच आपको जो अजेस्टबल दीए गये हैं यहां पर कफोल्ड रा गिएगे और पीछे खास कोई स्पेस है नि देख हो आप डिख सकते हैं कि यहां से आप जो फोल्ड अन्फोल्ड करा हूं अब बात क्रीस के इंजन की तो आपको जो है पेट्रोल फोर्स लेंडर इंजन दिया गया हाईब्रीड के साथ जो कि प्रड्यूस करता है 183 बहपी और 206 न्यूटर मिटर ओफ टॉर्क अगर शेफ्टी की बात करें तो फाइफ स्टार रेटिट गाड़ी है एडास आपको मिल जाता है और चारो टायरों में आपको जो डिस ब्रेक मिल जाती है अडेफ्ट और 23 के राउंड आपको जब रेज निकाल के देदी हाईब्रीड केंगलर और फिलफिलर कपैस्टी आपको जमा बताना भूलिया तो वह जो आपको बाउन लिटर की देखने के लिए मिलती है बाउन लिटर के फिल फिलर कैप के साथ आपको ज़ा 23 के माइलेज दे देगी हाइब्रेड और पेट्रोल मिक्स तो आज की वीडियो में बसत रहे ही मिलते हैं इस नेक्स्ट वीडियो में आपको इनोवा हाइ क्रोस कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर से बता देना